नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, आज फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि संविदा कर्मी लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं कि उनकी मांगों को पूरा किया जाए। तो दोस्तों, कैबिनेट में हुई बैठक में प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई है। एक लाख से अधिक संविदा कर्मियों को अब सरकार परमानेंट करने जा रही है। दोस्तों, कैबिनेट में नए नियमों को भी मंजूरी दी गई है, यानी कि नए नियम भी यहाँ पर लागू किए जाएंगे और साथ ही साथ जो मानदेय बढ़ोतरी को लेकर मांग की जा रही थी, अब दोस्तों मानदेय में भी बढ़ोतरी की जाएगी। ये सभी आप जानते ही हैं कि चाहे आशा हो, रसोइया हो, आंगनवाड़ी हो या फिर शिक्षा मित्र हो, सभी आंदोलन कर रहे हैं अपनी मांगों को लेकर कि उनकी मांगों को पूरा किया जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो के माध्यम से हम आपको बता देते हैं कि कैबिनेट बैठक में किस प्रस्ताव को मंजूरी मिली है और किन-किन संविदा कर्मियों को परमानेंट किया जाएगा, वह एक लाख संविदा कर्मी कौन है जिनको अब परमानेंट सरकार द्वारा किया जाएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले निवेदन यह करेंगे कि वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया है वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको सही और सटीक जानकारी सही समय पर दी जाती है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, एक लाख से अधिक कर्मचारी होंगे परमानेंट। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि कैबिनेट बैठक में सरकार ने प्रदेश के सभी सरकारी विभागों में, जैसे कि हमने आपको बताया है कि आशा, आंगनवाड़ी और सफाई कर्मचारी, शिक्षा मित्र, ये सभी दोस्तों अलग-अलग विभागों से जो कर्मचारी धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, दोस्तों इन सभी के लिए सरकार द्वारा कैबिनेट बैठक में एक अहम फैसला लिया गया है, जिसके मुताबिक संविदा पर काम करने वाले काम करने वालों की भर्ती से लेकर उनकी सर्विस तक नए नियम बनाए जाएंगे। यानी कि दोस्तों, परमानेंट भी होंगे, आपका मानदेय भी बढ़ाया जाएगा और जो आगे नई भर्ती निकल जाएगी उन सभी में यह नए नियम मान्य होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि भारत देश में अलग-अलग राज्यों में, दोस्तों यह एक राज्य की बात नहीं है, आप किसी भी राज्य में देख सकते हैं, चाहे उत्तर प्रदेश हो, बिहार हो, उत्तराखंड हो, हरियाणा हो, राजस्थान हो, प्रत्येक राज्य में संविदा कर्मी अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। उनकी मांगों को पूरा किया जाए। और दोस्तों मांगे क्या है वह भी आप सभी जानते हैं, जैसे कि उनको परमानेंट किया जाए और उनके मानदेय में वृद्धि की जाए। तो दोस्तों यहाँ पर वह एक लाख संविदा कर्मी कौन है जिनको सरकार परमानेंट करने जा रही है, उसके बारे में हम आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी दे देते हैं। दोस्तों धरना प्रदर्शन काफ़ी लंबे समय से चल रहा है, लेकिन अब उन सभी की जो मांगे हैं वह पूरी होने जा रही है। यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे, आंगनवाड़ी, शिक्षा मित्र, सफाई कर्मचारी, आशा संगनी, रसोईया आदि सभी जो संविदा कर्मी हैं उनकी मांग है कि उनकी मानदेय में वृद्धि की जाए, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से उनको जो मानदेय मिल रहा है वह बढ़ाकर दिया जाए। और दोस्तों उन सभी संविदा कर्मियों को परमानेंट भी किया जाए। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन के वक्त सभी जो संविदा कर्मी हैं, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं, उन्होंने डोर टू डोर जाकर अपना कर्तव्य निभाया है और ऐसी सिचुएशन में उन्होंने बहुत ही सरकार की हेल्प की है। दोस्तों इसी काम को देखते हुए अब सरकार द्वारा संविदा कर्मियों को परमानेंट करने जा रही है, चाहे वह सरकारी सफाई कर्मचारी हो या आंगनवाड़ी हो, आशा कार्यकर्ता हो। यहाँ पर उन सभी का एक अहम दोस्तों कार्य था और एक अच्छे तरीके से उन्होंने अपना कर्तव्य निभाया है। तो अब सरकार द्वारा उन सभी को बड़ा लाभ मिलने जा रहा है। राज्य सरकार द्वारा अब उन सभी संविदा कर्मियों की मांगें पूरी होने जा रही हैं और संविदा कर्मियों को परमानेंट भी किया जाएगा और उनके जो मानदेय है, जो उनको मानदेय मिलता है वह दोस्तों उसमें बढ़ोतरी की जाएगी। दोस्तों मानदेय इतना ज़्यादा नहीं मिलता है, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आठ हज़ार रुपये आंगनवाड़ी कार्यकर्ता को दिए जाते हैं। वहीं अगर आंगनवाड़ी सहायिका की बात करें तो आंगनवाड़ी सहायिका को दोस्तों चार से पाँच हज़ार रुपये ही दिए जाते हैं। दोस्तों इन सभी के मानदेय में बढ़ोतरी होनी चाहिए।
दोस्तों, यहाँ पर बढ़ोतरी होने का तो ऐलान किया है, लेकिन यह ऐलान नहीं किया गया कि किस विभाग में कितने मानदेय की बढ़ोतरी की जाएगी। कैबिनेट बैठक में मंजूरी मिल चुकी है और दोस्तों नए नियम भी यहाँ पर बनाए जाएंगे। दोस्तों, कैबिनेट में कैबिनेट बैठक में बड़े अहम फैसले लिए गए हैं और नए नियम भी बनाने की चर्चा की गई है। अब दोस्तों नए नियम कैसे बनाए जाएंगे, सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो एक लाख कर्मचारी हैं संविदा पर कार्य कर रहे हैं वह कौन-कौन से परमानेंट होंगे, उसके बारे में यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों बताया गया है कि जो नई भर्ती निकाली जाएगी उसमें भी यह नए नियम मान्य होंगे। अब चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि यहाँ पर वह कौन-कौन से जो संविदा कर्मी हैं परमानेंट किए जाएंगे उसके बारे में यहाँ पर बता देता हूँ। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे सरकार द्वारा यहाँ पर आश्वासन दिया गया है कि सभी को परमानेंट कर दिया जाएगा और मानदेय में वृद्धि कर दी जाएगी, तो ऐसी सिचुएशन में, ऐसी स्थिति में संविदा कर्मी संतुष्ट नहीं है और दोस्तों अपनी मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन लगातार कर रहे हैं। संविदा कर्मियों का कहना है कि धरना प्रदर्शन तब तक चलता रहेगा जब तक राज्य सरकार उनकी मांगों को पूरा नहीं करेगी। जो कैबिनेट बैठक में फैसला हुआ है वह किन कर्मचारियों का किन कर्मचारियों को दोस्तों यहाँ पर परमानेंट किया जाएगा उसके बारे में मैं आपको सबसे पहले यहाँ पर जानकारी देता हूँ। तो दोस्तों सरकार द्वारा बताया गया है कि जो भी उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले अपने कार्य में लगे हुए हैं, यानी कि दोस्तों संविदा संविदा पर कार्य कर रहे हैं, उन सभी को परमानेंट किया जाएगा। अगर आप भी ऐसे संविदा कर्मी हैं कि जो उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले आप संविदा विभाग से जुड़े हुए हैं, आप चाहे किसी भी विभाग से हों लेकिन आप संविदा पर कार्य कर रहे हों, चाहे आप किसी भी तरह भर्ती हुए हों, सीधी भर्ती के तहत हुए हों या फिर जैसे भी, तो दोस्तों यहाँ पर आपकी जो कार्यकाल है वह उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद का होना चाहिए। इन्हीं कर्मचारियों को परमानेंट किया जाएगा। और दोस्तों मानदेय में वृद्धि की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर मानदेय में वृद्धि के लिए कोई नियम नहीं है। सभी का जो मानदेय है वह बढ़ाने का सरकार द्वारा फैसला किया गया है, लेकिन कैबिनेट बैठक में यह क्लियर नहीं किया गया है कि किसका कितना मानदेय बढ़ाकर दिया जाएगा। हालांकि दोस्तों मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को पाँच सौ रुपये से लेकर और दोस्तों एक हज़ार रुपये तक का जो मानदेय है वह सरकार द्वारा बढ़ाया जाता है, बढ़ाया जा सकता है। अगर दोस्तों बात करें सफाई कर्मचारी की, तो सफाई कर्मचारी में दोस्तों आठ सौ रुपये तक का मानदेय बढ़ाया जा सकता है। आशा संगठन की बात करें तो दोस्तों उनका जो मानदेय है वह साढ़े सात हज़ार रुपये बढ़ाया जा सकता है। और अगर शिक्षा मित्र की बात करें तो शिक्षा मित्र में दोस्तों यहाँ पर दो हज़ार रुपये का मानदेय बढ़ाने के यहाँ पर दोस्तों विचार किया जा रहा है। अब दोस्तों आप जान सकते हैं कि यहाँ पर कितना मानदेय बढ़ाया जा सकता है। अभी तो इसके लिए कोई क्लियर यहाँ पर नोटिफिकेशन नहीं मिला है, जानकारी नहीं मिली है। लेकिन अब भी जो संविदा कर्मी हैं लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और उनका कहना है कि जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं होगी तब तक धरना प्रदर्शन ऐसे ही चलता रहेगा। दोस्तों अगर यह धरना प्रदर्शन अब बंद हो गया तो उसके बाद हो सकता है कि आपकी मांगें ना पूरी हों, क्योंकि आगे विधानसभा चुनाव काफ़ी नज़दीक है और विधानसभा चुनाव को देखते हुए सरकार दोस्तों बजट भी पारित कर रही है और आश्वासन भी दे रही है। और सरकार द्वारा बताया जा रहा है कि अब सभी की जो मांगें हैं पूरी कर दी गई है, अब इस धरना प्रदर्शन को बंद कर दिया जाए। लेकिन दोस्तों सभी जो धरना प्रदर्शनकारी हैं वह धरना प्रदर्शन लगातार कर रहे हैं। उनकी मांग है कि उनकी मांगों को पूरा करे, मांगों को पूरा करे और उनको परमानेंट किया जाए। उनकी जो संविदा कर्मियों पे जितने भी कर्मचारी हैं उनके मानदेय में वृद्धि की जाए। तो दोस्तों जैसे ही आगे कोई नोटिफिकेशन मिलता है तो आपको तुरंत वह नोटिफिकेशन की जानकारी इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करिएगा। दोस्तों जैसे सरकार द्वारा कोई भी अहम जो फैसला है लेती है या फिर जिस भी मानदेय में वृद्धि करती है तो आपको यहाँ पर सबसे पहले जानकारी देने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी। दोस्तों हमारा कार्य होता है आप तक सही और सटीक जानकारी पहुंचाने का। दोस्तों हम आपके लिए इस प्रकार से ही कार्य करते रहेंगे और आगे भी दोस्तों आपको इस तरह की इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। निवेदन यह करेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला जो नोटिफिकेशन है वह आपको मिल सके। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।